देखे अब मंच सचकर के तयार है विदेशी मेहमानों के आने का सिलसला भी दिल्ली में शुरू हो चुका है लगतार जारी है आफ्रिकन यूनियन के अधाक्ष भारत भी पहुँच चुक है इटली अजेंटीना के राश्च्र प्रमुख भी पहुँचे हैं थोड़ी देर मे इनकी मेजबानी के लिए भी तयार है और आफ्रिकन यूनियन के अधाक्ष भारत पहुँचे ये उस वक्त की तस्वीर है इटली अजेंटीना के राश्च्र प्रमुख भी पहुँच चुके हैं तो आपको ये जानकारी दे दे कि जी ट्वेंटी शुकर सम्मेलन के लिए प्रिदेशी महमानों के आने का जो सिलसला है वो लगतार जारी है और इस सम्मेलन में 19 देश्चों के राश्च्र अधाक्ष और सरकार के प्रमुख भाग लेंगे ये जलक भारतिय सभिता भारतिय संस्कृती की आफ्रिकन यूनियन के अधाक्ष भारत जब पहुँचे कु और आएमफ की एमडी ये तस्वीरे इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं जिन्हों ने भारतिय संस्कृती का भी लुफ्त उठाया और इस तरीके से कुछ डांस भी किया ये तस्वीरे इस वक्त आपके सामने है आफ्रिकन यूनियन के अधाच अधाच अजाली और सोमानी भ ये ठीक सामने आप देख पा रहे हैं कि भारत मंडपम का जो पूरा रोड है जो की मतुरा रोड है उसको जो है कड़ी सुरक्षा के बीच रखा गया है लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे यहाँ पर जो भारी संख्या में जो पुलीस फोर्स है उनको यहाँ पर ड जो ट्रैफिक पुलीस कर्मी है उनको जो ट्रैफिक स्मूज चलता रहे इसलिए उनको तेनाद किया गया है वहीं इसी के साथ में इस पूरे रोड पर जहां तक भी आप देखेंगे कि यहाँ पर किस तरीके से भारत मंडपम के आसपास कड़ी सुरक्षा रखी गई है और इसनी सुरक्षा है कि परिना भी परना मार पाए और अभेश सुरक्षा चकर जो है वो यहाँ पर तेनाद किया गया है आर्मी के लोग हैं सैना के तमाम लोग हैं यहाँ पर बैठे हुए हैं उसी के साथ में कड़ी सुरक्षा यहाँ पर कर रहे हैं और यहाँ आप देख प यह पूरा जो रोड है इसको जो है मतुरा रोड कहा जाता है और इसी के साथ में यहां जो लेफ्ट साइट में भी जो भारत मंडपम का हिस्सा है और ठीक सामने इसकी तरफ जाने वाला जो यह ट्रैफिक आप देख रहे हैं यह मतुरा रोड की तरफ बढ़ रहा है यानि बहरो मार्क की तरफ चला जाएगा ठीक सामने आप देख पा रहे हैं इस रोड को बंद कर दिया गया है और इसी के साथ में लेफ्ट साइड में यहां यह चिडिया घर है जू है और यह जो ट्रैफिक अभी रोड पर आप देख रहे हैं बिलकुल ना के बराबर ट्रैफिक है जो आम दिनों के भीतर यह रोड जो है काफी ज़्यादा व्यस्त रहता था लेकिन अब जो ट्रैफिक है वो बिलकुल भी इस रोड पर नजर नहीं आ रहा है भारत मंडपम की और जाने वाले रास्ते पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्ता इस वक्त है हमारे सहयोगी की रिपोर्ट आपने देखी यह तीन तस्वीरे इस वक्त आपके सामने है भव्या आयोजन की शुब घड़ी अब आ चुकी है मीटिंग का जो दौर है जो सिलसला है व पहुँचने शुरू हो चुके हैं विदेशी मेहमानों के आने के सिलसला भी जो शुरू हो चुका है उसकी तस्वीर है इस सम्मेलन में 19 देशों के राश्य अध्याक्ष और सरकार के प्रमुक भाग लेंगे जिसकी तस्वीरे इस वक्त आप देख रहे हैं तो G20 के तयारियों की तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से तयारी यहां पर चल रही है और यह मंडपम की तस्वीर आप देख रहे हैं लगतार भीतर से भी किस तरीके की विवस्था की गई है भारत की धमक G20 की चमक की तस्वीर कुछ इस तरीके से भवया आयू जुन इस वक्त भारत कर रहा है G20 समिट को लेकर दिल्ली में इस समय जगे जगे सुरक्षा विवस्था कड़ी की गई है और इस समय हम उस रोट पर खड़े हैं प्रगती मैदान का वो इलाका जहां पर मंडपम तयार किया गया जहां G20 Summit होना है और अब आप देखेंगे कि दिली पुलिस की जो पेट्रोलिंग टीमे हैं वो यहां से रवाना हो रही है जिसमें दिली पुलिस की महिला जवान जो पेट्रोलिंग में शामिल हैं वो भी यहां पर मौझूद है और अलग-अलग चेकपोइंट्स बनाकर इसी तरह स रास्ते पर गश्त लगाएंगी जो गाडिया आने जाने वाली हैं उनकी ID कार्ट्स चेक किये जा रहे हैं लोगों से पूश्ताच की जा रही है कि वो कहां जा रहे हैं क्योंकि पासर्स के साथ अगर वैलेड आईडी कार्ड हैं सरकारी कर्मचारी हैं या फिर किसी सेंश्र से जड़े लोग हैं उनको आगे जाने की इजादत है लेकिन अन्यता ही कोई इस रास्ते पर आया है तो इसको यहां से वापस ही देजा जा रहा है यानि आगे नहीं बढ़ने दिया जा रहा है और इस पूरे इलाके में एक और जहां सौंदरी करण पर ध्यान दिया गया है लेकिन इसके साथ साथ चूकि 9 और 10 सितंबर का जो दिन है वो बेहत खास होने वाला है और तमाम डेलिगेट्स यहां पर पहुंच चुके हैं सुरक्षा का इंतिजाम है उसको भी बेहत कड़ा रखा गया है पेट्रोलिंग टीम्स लगातार जो हैं वो गश्त कर रही है और पूरी कोशिश है ही है सुरक्षा कर्मियों की ओर से चाहे वो हर्ट सैनिक बलों का दस्ता हो चाहे पुलिस कर्मियों का दस्ता हो लगातार ड्यूटी पर तैनात है और कोशिश है ही है कि यह जो समिट है यह पूरी तरह से काम्याब रहे और कहीं भी कोई चूक ना होने पा अमारीका है, बांगलादेश है, मौरिशर से अमारीकी राश्ट्रबदी जो बाइडिन शाम को भारत पहुच जाएंगे बांगलादेश से भी दुपक्षिय अवारता होगी, शेक हसीना भी जिन से दुपक्षिय अवारता करेंगे प्रथानमंत्री नरेंद्र मोदी कई special passes भी दिये हैं, उन लोगों को जो essential services के लिए हैं या फिर जो लोग G20 से जुड़े काम कर रहे हैं, इस वक्त हमारे साथ एक ऐसे ही शक्स मौझूद है जिनके पास ये special pass है, सबसे पहले हम आपको pass दिखाते हैं और आपको जानकारी देते हैं, जैसे देखिए security में ये भारत मंडपम के होंगे बाहर की ओर तो इस तरह के passes इनको दिये गए हैं, जो की valid कब तक है, उसकी जानकारी है और इसी के साथ साथ आपको बता दें कि इसी pass के जरीए इनकी entry भी अंदर होती है इसे बातशीत करते हैं, इनका नाम दिपू है, दिपू ये बताइए, ये pass आप लोगों को कब तक दिया गया है और इससे आप लोग कहां तक access कर सकते हैं इससे आप लोग कहां तक access कर बाते हैं, अंदर तक नहीं जा सकते हैं आप लोग क्या काम करते हैं, वाँ वाँ शीकोटी चेकिंग का काम है हमारा है ऐसे कितने passes बनाए होंगी? और ये pass के जरीए आपको दिली पलिस जाने देते हैं आप अभी कैसे ट्रावल करके आ रहे हैं? मैं ये तो अभी बन्द है, पैदल आ रहा हूँ पैदल आ रहे हैं, तो आपको रास्ते में रोका गया, पूछा गया, कहां जा रहा है? ये pass दिखाते हैं, आप तो आपको जाने की जाने देते हैं उन लोगों को कोई दिक्कत न हो, वो सुचारू रूप से, अपने घर से, उस इलाके तक पहुंच सके और साथी साथ सुरक्षा में कोई खामी न हो, इसका भी ध्यान रखा जा रहा है, इसलिए इस तरह के पास इसका इंतिजाम किया गया है तो दुनिया का दिल्ली दर्बार लगतार हम आपको दिखा रहे हैं, देश की राजधानी दिल्ली के कोने-कोने से तस्वीर पहुंचा रहे हैं, आप तक विदेशी मेहमान जब पहुंच रहे हैं, तो कौन स्वागत के लिए उनकी मेजबानी के लिए पहुंचेगा, ये भी जान लिजे, स्वागत के लिए जो सरकार तैयार है, जनरल वीके सिंग केंद्रिय मंत्री है, जो बाइटिन अमेरीकी राश्रुपती का स्वागत करेंगे, रिशे सुनक, जब ब्रिटन के प्रधान मंत्री भारत पहुंचे, अश्वनी 24 केंद्रिय मंत्री उनका स्वागत के लिए और इसके अलावा इमानुवल माक्रो, राश्रुपती है, फ्रांस के, जिनकी स्वागत के लिए अनुप्रिया पटेल को इनकी जिम्मेदारी दी गई है, केंद्रिय मंत्री है, ये भी, तो विदेशी महमानों के पहुंचने का सिलसला शुरू हो चुका ह और इसके लवा दर्शना, जरदोश है, केंद्रे मंत्री हैं, जो शेक हसीना, बांगलादेश के प्रधान मंत्री के स्वागत के लिए तयार है, उनकी मेजबानी के लिए तयार है, फूमियो, किर्शिदा है, प्रधान मंत्री जापान के, अश्वनी चौबे, केंद्रे मंत जो को विडोडा राष्ट्रपती इंडोनेशीया के जिनका स्वागत करेंगे तो ये स्वागत के लिए सरकार तैयार है हर किسी की एक जिम्मедारी है और उसी क्रम में ये तस्वीर है इस वétais अधने हम आपके सामने रख रहे हैं तुर्किया के राष्ट्रपती के स्वागत के शांतन्यू ठाकूर को जिम्मदारी दी गई है कौन किसका स्वागत करेगा वो इस वक्त आप जान लीजे क्योंकि विदेशी महमानों के पहुंचने का सिलसिला लगतार जारी है और भारत भी तयार है दिली पूरी तरीके से तयार है मेजबानी के लिए और जैसे ही इनके फ् पूरी तरह से चावनी में तब्दील की गई है कला बना दिया गया है लेकिन आपको हम कुछ खास तस्वीरे दिखाते हैं किस तरह से इंडिया गेट के आसपास का इलाका इस वक्त नजर आ रहा है आठ सप्टेंबर को इस वक्त घोशित की गई थी चुट्टी दिली में प आपको हर जगा नजर आ जाएंगे ये पुलिस के जो इस वक्त पूरे प्लान है वो इस तरह का है कि एंडिया एमसी का एरिया पूरी तरह से उनके हाथ में हो वो चावनी में तब्दील करने का मतलब है कि चप्पे चप्पे पर कहां पर क्या हो रहा है इस चीज की जानकार हो हम आपको इंडिया गेट की इस वक्त पूरे उस सर्किल की तरफ लेकर आए है कि किस तरह से वो सजाया गया है वो हर जगा क्योंकि ये वही रूट होने वाला है जहां से सभी राश्टर प्रमुख यहां से निकलने वाले हैं जो भी सब्मिट में हिस्सा लेने के लिए ज इस वक्त वो जो त्यारियां की गई है वो आपको नजर आ जाएंगी भारत की अगर हम बात करें तो वो अपना संदेश बेज रहा है और अपने महमानों की जो कि जिस चीज के लिए भारत जाना जाता है और महमानों की इस वक्त जो सेवा है एक तरीके से आप मानिए कि महम आज तयार है विदेशी महवानों के स्वागत के लिए और आज किससे मुलकात होनी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दुपक्षिया वारता किनकिन राश्र अध्यक्षकों के साथ होगी वो आप जाननी जास तीन देशों से दुपक्षिया मुलकात करेंगे प्रधानमं के साथ दोपक्षिय वारता होने वाली है